हेलो फ्रेंड्स, आप सभी हमारे circulatory system के बारे में तो जानते ही होंगे, लेकिन क्या आपको cockroach के circulatory system के बारे में पता है? अगर नहीं पता तो आइए जानते हैं। Cockroach का जो circulatory system होता है वो ओपन टाइप होता है। इसका मतलब ये है कि कॉकरोचेस में नस जैसी कोई भी चीज़ें नहीं होती, उनका जो ब्लड है डायरेक्टली एक कैविटी में रिलीज़ कर दिया जाता है। उस ब्लड कैविटी को हम हीमोसिल नाम देते हैं और इनका जो ब्लड होता है उसको हम हीमोलिम्फ बोलते हैं। और ये जो हीमोलिम्फ होता है ये कलरलेस होता है। जैसे हमारा ब्लड रेड होता है, इनका जो हीमोलिम्फ यानी इनका जो ब्लड है वो कलरलेस होता है और इनके पास कोई रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं होता। जैसे हमारे ब्लड में हीमोग्लोबिन होता है, इनके ब्लड में कोई भी रेस्पिरेटरी पिगमेंट यानी कोई भी हीमोग्लोबिन जैसी चीज़ नहीं होती है। और अगर हम बात करें इनके हार्ट की तो इनका हार्ट न्यूरोजेनिक होता है और अगर हम बात करें हमारे हार्ट की तो वो मायोजेनिक होता है। इनका हार्ट थर्टीन चैम्बर होता है और हमारा हार्ट फोर चैम्बर होता है।